गैस की समस्या एक आम समस्या है, शायदी ऐसा कोई हो जिसको इस समस्या से जूजना ना पड़ा हो, कभी कभी गैस बनने की बात अलग है, लेकिन अगर आपको बारबार और लगातार यह समस्या हो रही है, तो आपको साथान रहने की जुरूत है, क्या आपको बारबार गैस बनती है काफी परशानी और पेट में दर्ध का सामना करना पड़ता है कभी कभी गैस फसने की वज़े से छाती में दर्ध होने लगता है अगर हा तो आपको उसका निवारण फॉरण करना चाहिए क्योंकि पेट में बारवार और लगातार गैस बनने की समस्या आपको कि आप gastric problem से जूज रहे हैं चलिए जानते हैं आखिर क्या है gastric problem पेट में gas की समस्या एक ऐसी सिती है इसमें पेट की membrane layer गड़बडा जाती है और acid का इस्तराव घूरता है एक वार जब यह acid पेट की दिवार की संपर्क में आ जाते हैं तो यह दर्द और बेचैनी को जनम द होती है लेकिन ऐसा जरूरी नहीं है आस्वस्त जीवनशैली बच्चों पर भी इस समस्या को जनम दे सकती है गैस्ट्रिक समस्या या गैस्ट्रिक पेट की परत की सूजन जलन या शरण है या तीवर होने से शुरू होता है और दीरे-दीरे पुराने इस्तिती में बदल सक क्या है गैस्ट्रिक समस्या काफी असैज हो सकती है लेकिन यह आम तोर पर गंबीर नहीं होती है हाला कि कुछ मामलों में यह काफी भयानक साबित हो सकती है ज्यादातर मामले ऐसे होते हैं जिनमें डॉक्टर से संपर्ग करने की आवाशक्ता नहीं होती और कुछ ही मिंटो में आराम भी मिल जाता है समानने तोर पर नजर आने वाले कई लक्षन शामिल हैं जिसमें खटी डकार आना या एसेट पेट में एधन पेट फूलना या भरा हुआ मैसूस होना या पेट के आखार में ब्रदी या पेट टाइट होना छाती में दर्द बैसे तो यह एक आम स जरूत है इससे आपको पेट दर्द बजन घटना बुखार या खूनी मल जैसे लक्षन नजर आ सकते हैं यह सभी पाचन विकार जैसे सीलेक रोग अलसेरेटेव कोलाइटिस या क्रोहन रोग के लक्षन है यदि आपको कोई बड़ी समस्या हो रही है तो आपको फॉरण ड बदला भी आपके वेहत काम आएंगे नमबर एक आजवाइन और काला नमक आजवाइन एक ऐसा मसाला है जो आपको गैस की समस्या से इंस्टेंट रिलीव देने का काम करता है यह एक जाचा परखा आयरवेदिक इलाज है जो बरसों से गैस की दिक्कत के लिए किया जा रहा है आपको आजवाइन और काला नमक पीसकर एक चूंट तयार कर लेना है दिन में दो बार गर्म पानी के साथ इसका सेवन करना चाहिए हलांकि ज़्यादा सेवन करने से बजना चाहिए अनेथा दस्त की समस्या भी हो सकती है नमबर दो अद्रक का जूस गले की खराश को अद्रक करके नीवू के रस के साथ सेवन करना चाहिए नमबर तीन तिर्फला पेट दर्थ की कई समस्याओं के लिए तिर्फला काफी फायदेबंद है जिसमें गैस भी एक बड़ा नाम है कई वार ज्यादा गैस बनने से एसेटिर जैसी समस्या होती है जो काफी जलन देत हैं उस इसut टरिफला का चूण फायदेबंद है इसका सेवन करने का वस उचे तरीका पता होना चाहिए यदि आप टरफला का सेवन करना चाहते हैं तो पाँस से ज्यादा से दस मिनिट के लिए आदे चम्मस टर्वा को पानी में उबाले और फिर रात में सोने से पहले इस